नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. इस बार महाशिवरात्रि खास योग में मनाई जा रही है और चूँकि हर माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को शिवरात्रि कहते हैं, लेकिन फाल्गुन मास की जो चतुर्दशी तिथि है उसको महाशिवरात्रि कहते हैं। इस दिन व्रत भी रखा जाता है। शास्त्रों की माने तो इस दिन शिव योग लगा हुआ है और भगवान शिव की पूजा करने से शुभ फल के प्राप्ति भी होंगे। तो आज महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर शिवलिंग पर अगर आप आंकड़े का पुष्प अर्पित करें तो ये सबसे ज़्यादा सर्वोत्तम माना जाएगा और माना जाता है इससे लंबी आयु का वरदान मिलता है। शिवलिंग पर अगर एक लाख बेलपत्र अर्पित करें तो जिस चीज़ की भी कामना की जाएगी वो पूरी हो जाती है और अगर गुड़हल का पुष्प अर्पित करें तो शत्रु विरोधियों का नाश हो जाता है। अब शिव जी की सबसे प्रिय जो पत्तियां हैं वो है बेलपत्र। अगर बेल का पुष्प भी अर्पित करें, याद रखिए बेल का पुष्प तो सुंदर और सुयोग्य जीवन साथी मिलता है। भगवान शिव को हर श्रृंगार के पुष्प अर्पित करने से घर में सुख शांति आती है और भगवान शिव के जब भी आप पूजा करें तो नमः शिवाय का अनवरत जप करते रहिएगा। अगर आप घर में पूजा करते हैं तो पारद शिवलिंग सर्वोत्तम माना जाता है और इसका आप घर में स्थापना करवा सकते हैं। आमदनी के नए स्रोत बनते हैं, जीवन में कभी धन की कमी नहीं होगी। इस बार महाशिवरात्रि के दिन बहुत खास महासंयोग बना हुआ है, तो इस महासंयोग में आप जो भी मनोकामना है उसकी पूर्ति के लिए आप विशेष उपाय इस दिन कर सकते हैं। क्योंकि महाशिवरात्रि के दिन है तो कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो शिव जी को जरूर अर्पित करें, कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो बिल्कुल भी ना अर्पित करें, जैसे कि सिंदूर, हल्दी और केतकी का पुष्प तो भूलकर भी ना अर्पित करें। तो एक बार भोलेनाथ की शरण में आइए, क्योंकि भोलेनाथ के पास आपके हर समस्या का समाधान है। अगर आपको नौकरी की तलाश है तो शिवजी से वरदान ले लें, उनसे आशीर्वाद ले लें और आप फिर नौकरी के लिए जाएं। देखिए कैसे आपको जॉब में सफलता मिलती है। क्या करें, देखिए महाशिवरात्रि का बहुत ही खूबसूरत सा दुर्लभ सा शुभ संयोग बना हुआ है और जब आप शिवजी को जल अर्पित करेंगे तो आप जल अर्पित करके एक मुट्ठी अक्षत या पांच दाने अक्षत अर्पित कर दें, क्योंकि शास्त्र कहता है कि इस उपाय से व्यक्ति को अखंड लक्ष्मी की प्राप्ति होती है, नौकरी के मार्ग में आ रही बाधाएं समाप्त हो जाती है। देखिए वैसे एक और बात है कि महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर अगर आप पीपल के वृक्ष का एक पत्ता ले लें, जो कि आपको तोड़ना नहीं है, गिरा हुआ पत्ता लेना है, और अगर तोड़ा हुआ कोई और आपको दे दे तो अच्छी बात, खुद से मत तोड़िएगा वरना शनि दोष लगता है। अब इस पत्ते को साफ सुथरा सुंदर सा देख कर ले लें और गंगा जल से या साफ पानी से शुद्ध कर लें। एक थाली में उसको रखिए पत्ते को सीधा, अब ग्यारह बार गायत्री मंत्र पढ़ें, फिर अपने पूजा वाले स्थान पर शिव जी के पास रख दें। शिव जी की तस्वीर है, मूर्ति है या फिर शिवलिंग है तो रख दें। ऐसा आपको महाशिवरात्रि के दिन करना है और उस पत्ते को आठ दिन तक वहीं रहने दें। यानी कि आप इस बार जैसे महाशिवरात्रि के दिन आपने रखा तो आठ दिन के बाद उस पत्ते को पीपल के पेड़ के नीचे जाकर रख दें। आपके नौकरी से संबंधित जो भी समस्या होगी, मुश्किलें होगी, समाप्त हो जाएगी, आपको नौकरी जल्दी मिल जाएगी। अगर रोजगार की समस्या ज़्यादा परेशान करे तो शिव जी का नाम लेकर सात साबुत हल्दी की गांठ, सात गुड़ की डलियाँ ले लें, एक सिक्का ले लें, पीले कपड़े में बांधकर रेलवे लाइन के पार फेंक दें। नमः शिवाय का जप करते हुए शिवलिंग पर जल अर्पित करें तो आपका मन शांत रहेगा, आपके अंदर करुणा का भाव आएगा और विष का प्रभाव कम करने के लिए देवताओं ने उनके ऊपर जल भी डाला था। चीनी, महाशिवरात्रि पर शिवलिंग पर चीनी भी अर्पित की जाती है और चीनी अर्पित करना लाभदायक है। घर में कभी यश, वैभव, धन, कीर्ति की कमी नहीं होती। अगर आपके पास चीनी ना हो तो कोई बात नहीं, गन्ने का रस भी अर्पित कर सकते हैं। केसर, लाल केसर से शिवजी का अभिषेक करने से जीवन में सौम्यता आती है, मांगलिक दोष समाप्त होता है और कहा जाता है महाशिवरात्रि पर अगर अपने व्यापारिक दस्तावेजों पर केसर से तिलक करें तो सभी अड़चने दूर होती हैं, काम धंधे की मंदी समाप्त हो जाती है। आप चाहें तो दूध में भी केसर डाल के शिवलिंग पर अभिषेक कर सकते हैं। इत्र, शिवलिंग पर इत्र छिड़कना बहुत ही शुभ माना गया है, क्योंकि इत्र का छिड़काव करने से मन शुद्ध होता है, तामसिक प्रवृत्तियों से मुक्ति मिलती है और इत्र छिड़कने से भक्तों को सद्बुद्धि भी आती है। और दही, शिवलिंग पर दही चढ़ाने से आप में परिपक्वता आती है और आप जीवन में स्थिर होते हैं। मान्यता है अगर भोले बाबा को नियमित रूप से दही से अभिषेक करें तो जीवन की सारी अड़चनें दूर हो जाती हैं, कठिनाइयां समाप्त हो जाती हैं। घी, घी से अभिषेक करने से शिवलिंग का आप के संतान की प्राप्ति आसानी से होती है। भगवान शिव को घी अर्पित करने से बच्चे की किलकारी जरूर गूंजती है। चंदन, वेद कहता है कि महाकाल को चंदन लगाने से इंसान का आकर्षण बढ़ता है, जीवन में मान सम्मान ख्याति बढ़ती है, तो चंदन आप शिवलिंग पर जरूर लगाएं। शहद, शहद का अर्थ होता है मीठा। अब भोले बाबा कभी भी किसी तरह का कोई भी द्वेष रखते नहीं, तो शिवजी को शहद अर्पित करने से आपकी वाणी में मधुरता आती है, दिल में परोपकार की भावना बढ़ती है। भांग, भगवान शिव को भांग बहुत ही प्रिय है। समुद्र मंथन के विष के प्रभाव को कम करने के लिए भांग का प्रयोग किया था और हमारे पुराणों में भांग को एक दिव्य औषधि के रूप में देखा जाता है, जिससे स्किन के रोगों का इलाज भी संभव है। लेकिन अब जो हम बातें करेंगे वो नॉर्मली आप अपने मनोकामना अनुसार अर्पित कर सकते हैं।
इक का रस, गन्ने का रस से अगर शिवलिंग का अभिषेक किया जाए तो जीवन में खुशी बढ़ती है। और इसके साथ ही आप घी से शिवलिंग का अभिषेक कर सकते हैं। घी से अभिषेक करने से संतान की प्राप्ति भी होती है। वैसे जब आप शिव जी की पूजा करेंगे तो तांबे का बर्तन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावे आप धतूरा का पुष्प और इस धतूरा का पुष्प अर्पित करने से क्या होता है ना, जीवन के हर शत्रु विरोधी शांत हो जाते हैं। पीपल का पत्ता अगर शिवलिंग पर अर्पित किया जाए तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानी, मन से संबंधित परेशानी समाप्त हो जाती है। तो पीपल का पत्ता आप कैसे अर्पित करेंगे? एक लोटा पानी में रात में शिवरात्रि के पहले एक बर्तन में आप पानी ले लें, पाँच पीपल के पत्ते रख के, जो व्यक्ति बीमार है या जिनको बहुत टेंशन है, बहुत परेशानी है आप लोगों के घर के घर के अंदर, सिराहने वो पानी रखकर सो जाएँ और शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर अर्पित कर दें। अगर शिव शिव शिवलिंग पर लौंग अर्पित करें शिवरात्रि के दिन तो राहु केतु संबंधी कोई भी परेशानी आपको परेशान नहीं करती और आप तमाम परेशानियों से मुक्त रहते हैं। अनार का दाना अर्पित करने से महादेव शीघ्र प्रसन्न होते हैं और शनिदेव के प्रकोप से भी बचाते हैं। जीवन में मान सम्मान बढ़ता है, नौकरी प्राप्ति में आसानी होती है। तो अनार के दाने निकाल के उससे अभिषेक करें तो खुशियाँ बढ़ेगी। अब बात करते हैं, चूँकि बेलपत्र शिव जी को बहुत ही प्रिय है तो बिना बेलपत्र का तो पूजा ही अधूरा है। एक भी बेलपत्र आप अर्पित कर सकते हैं। वैसे 108 बेलपत्र अर्पित करने का विधान है, लेकिन जब आप एक बेलपत्र अर्पित करें तो पहले उस पर चंदन से राम लिखें, फिर अर्पित करें उल्टा करके, फिर उसको उठाइए, उसको शुद्ध कर ले, धो ले, फिर अर्पित कर दें अगर आपके पास नहीं है तो। हरा मूंग अर्पित करने से वाणी दोष समाप्त होता है, बुद्ध संबंधी परेशानी समाप्त हो जाती है। एक बात याद रखिए, जो भी अर्पित करें थोड़ा थोड़ा। और अगर आप गेंदे का पुष्प अर्पित करते हैं शिवलिंग पर तो जीवन में खुशियाँ बढ़ेगी, आनंद बढ़ेगा, कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। क्योंकि गेंदे का पुष्प अर्पित करने से जीवन हमें हर्षोल्लास बढ़ जाता है। और ये है सेवली, जिसको बंगला में कहा जाता है, वैसे इसको कहते हैं हरसिंगार। ये पुष्प लगभग सभी देवी देवताओं को अर्पित किया जाता है और अगर इससे आप शिव जी का अभिषेक करें तो जीवन में प्रेम बढ़ता है, प्रेम की प्राप्ति होती है। अपराजिता का पुष्प अर्पित करने से शत्रुओं पर आप विजयी प्राप्त करते हैं, शत्रु विरोधी आपके दबे रहते हैं, यानी आपको कोई हरा नहीं सकता।
अगर दुश्मन बहुत बढ़ गए हों तब शिवलिंग पर लाल गुड़हल के पुष्प अर्पित करें। शत्रु विरोधी चाह कर भी आपका बाल भी बांका नहीं कर पाएंगे। लाल गुड़हल का पुष्प शत्रुओं को शांत रखता है। जब आप शिवलिंग पर जल अर्पित करेंगे तो जलहरी से बहता हुआ जो जल गिर रहा है उसको थोड़ा सा आप उठाकर किसी पात्र में, उसी लोटे में ले आइए जिस लोटे को आपने ले गया है जल अर्पित करने, और लाकर थोड़ा थोड़ा सबको प्रसाद के रूप में तो खाना ही है, साथ ही पूरे घर में छिड़कना है। थोड़ा सा पानी ले लें, उसमें ये नीर को डाल दें और पूरे घर में छिड़काव करें। किसी भी तरह का तंत्र मंत्र बाधा, निगेटिव एनर्जी सबसे मुक्ति मिल जाएगी। और साथ ही शिवजी पर चढ़ा हुआ एक बेलपत्र जरूर ले आइएगा और इसको सुखाकर आप संभाल कर रखें। ये शिवजी का आशीर्वाद है, जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी होने ही नहीं देगा। तो अभी तो थी कि आप कैसे पूजा करेंगे। हालांकि चारों प्रहर की पूजा के बारे में भी विस्तार से जानकारी दी गई है, लेकिन आइए जानते हैं शिव मंदिर से क्या घर लेकर आए। अगर आप घर में ही पूजा करते हैं तो कैसे व्यवस्था करें, वो कौन सी वस्तु है जो जरूर आपके पास होनी चाहिए। देखिए, आप पास के शिव मंदिर में एक छोटा सा चांदी का त्रिशूल या फिर पीतल का त्रिशूल लेकर जाइए और शिवलिंग पर अर्पित करने के बाद घर ले आइएगा और इसे अपने घर के मुख्य दरवाजे के चौखट में लगा दें या कहीं भी रेलिंग वगैरह में लगवा दें, तो ये आपके घर पर किसी की बुरी दृष्टि पड़ने नहीं देगा। शिवलिंग पर जब आप जल, दूध वगैरह अर्पित करें तो जो चरणामृत जिसको कहते हैं, नीर उसको कहते हैं, उसको ले आइए और सबको प्रसाद के रूप में खाइए।